स्टूडेंट्स, मैं अपनी planning वाले चैप्टर को आगे बढ़ाता हुआ इसी में एक दूसरा क्वेश्चन है, नियोजन के महत्व तथा सीमाएँ बताइए। बेटा ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसके इम्पोर्टेंस बताने और फिर इसकी लिमिटेशन बतानी है कि इम्पोर्टेंस होते हैं कि इससे क्या-क्या फ़ायदे हैं और लिमिटेशन होते हैं कि इससे क्या-क्या नुकसान हैं। तो हर चीज़ के फ़ायदे भी होते हैं और नुकसान भी होते हैं। तो आज हमारा ये क्वेश्चन यही है कि नियोजन के महत्व तथा सीमाएँ बताइए। ठीक है, तो मैं आपको एक बात बताता हूँ। महत्व संस्था के जोखिमों को कम करने में सहायक। कोई भी काम हो, पहला पॉइंट है बेटा, अगर हम किसी काम को planning के द्वारा करेंगे, planning के द्वारा करेंगे तो क्या उसमें जोखिम होगा, रिस्क कम होगा। तो संस्था के जोखिमों जोखिमों को ये कम करने में सहायक होता है। नंबर सेकंड, नए नए विचारों की खोज करने में सहायक। न्यूज योजना के द्वारा हम नए नए विचारों की खोज करते हैं। नंबर तीन, संस्था में नियंत्रण बनाए रखने में सहायक, कि जब योजना के के साथ काम किया जाता है तो काम स्टेप बाय स्टेप होता है, जिससे संस्था में नियंत्रण बना रहता है, क्योंकि योजना के बिना नियंत्रण बेकार है। इसलिए संस्था में जो नियंत्रण बनाया जाता है वो नियोजन के द्वारा ही बनाया जाता है। संस्था के लिए आवश्यक निर्णय लेने में सहायक, कि यह संस्था के लिए जितने भी आवश्यक निर्णय होते हैं, महत्वपूर्ण निर्णय होते हैं, वो सारे निर्णय किसके द्वारा लिए जाते हैं, योजना के द्वारा लिए जाते हैं, नियोजन के द्वारा लिए जाते हैं। अब बेटा मैंने इनको डिफाइन कर रखा है स्टेप बाय स्टेप। नंबर एक, पहला पॉइंट यही कि था संस्था के जोखिमों को कम करने में सहायक। पहला यही तो था, संस्था के जोखिमों को कम करने में सहायक। नियोजन के द्वारा भविष्य में संभावित परिवर्तनों का पूर्वानुमान लगाकर सभी क्रियाओं को अच्छे ढंग से किया जाता है। इस प्रकार नियोजन द्वारा भावी भावी होने वाले जोखिमों को कम किया जाता है। ठीक है, संस्था में जितने भी कार्य किए जाते हैं, जितने भी काम किए जाते हैं, वो सिस्टम से किए जाते हैं, अच्छे ढंग से किए जाते हैं, जिससे कि जो भी आगे आने वाली जोखिम होते हैं, रिस्क होते हैं, उनको इसमें क्या कर दिया जाता है, कम हो जाते हैं। नए नए विचारों की खोज करने में सहायक होता है। किसी कार्य को करने के लिए विभिन्न विकल्प स्वयं सामने नहीं आते, बल्कि उनकी खोज करनी पड़ती है। इसी प्रयास में नए नए विचार सामने आते हैं। कोई भी काम करना है उसके लिए नए नए विकल्पों की खोज करनी पड़ती है, और नए नए विकल्प कहाँ से आते हैं, योजना बनाने से आते हैं, नियोजन करने से आते हैं। नंबर तीन, संस्था में नियंत्रण बनाए रखने में सहायक। नियोजन के द्वारा संस्था के उद्देश्यों को, संस्था में कार्यरत सभी विभागों, व्यक्तियों को बता दिया जाता है कि उनके उन्हें कब क्या करना है और किस प्रकार करना है। उनके कार्य, समय, लागत आदि सभी के बारे में पहले से ही प्रमाप प्रमाप होते हैं बेटा स्टैंडर्ड, निश्चित कर दिए जाते हैं कि कौन क्या करेगा। तो इससे सिंपल सी बात है, अपने आप ही कंट्रोल उसमें हो जाएगा। तो इन सभी के द्वारा संस्था में आसानी से कंट्रोल बना लिया जाता है। नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट है बेटा, संस्था के लिए आवश्यक निर्णय लेने में सहायक।
नियोजन का अर्थ निर्णय लेने की प्रक्रिया से है। इसके अंतर्गत निर्णय लेने का लक्ष्य निर्धारित किया जाता है और जिससे कि संस्था के लिए आवश्यक निर्णय लिए जाते हैं, ठीक है ना। तो इसमें निर्णय को ही शामिल किया जाता है, तो संस्था के लिए आवश्यक निर्णय नियोजन के द्वारा लिए जाते हैं। अब मैं बात करता हूँ सीमाओं की। बेटा ये लिमिटेशन है। लिमिटेशन, नियोजन एक महँगी प्रक्रिया है, क्योंकि योजना बनाने, planning प्रबंध का पहला कार्य है। प्रबंध करने के लिए क्या कहिए, प्रबंधक चाहिए, और प्रबंधक की कॉस्ट जो होती है वो ज़्यादा होती है, इसलिए कहते हैं कि नियोजन एक महँगी प्रक्रिया है। नंबर दो, नियोजन एक लंबी प्रक्रिया, क्योंकि यहाँ पर ना स्टेप बाय स्टेप काम होते हैं। पहले planning होगी, फिर ऑर्गेनाइजिंग होगी, फिर स्टाफिंग होगी, फिर डायरेक्टिंग होगी, फिर कंट्रोलिंग होगी, <clears throat> इसलिए यह एक लंबी प्रक्रिया है। <clears throat> Number तीन, नियोजन सफलता की गारंटी नहीं लेता। नियोजन सफलता की गारंटी नहीं लेता। कहीं आप ये कहो कि कोई भी काम हम planning से कर रहे हैं तो हम क्या उसमें सक्सेस हो जाएँगे, ऐसा कुछ नहीं है। नियोजन परिवर्तनशील वातावरण में कार्य नहीं करता। जहाँ पर परिवर्तनशील वातावरण होता है, इकोनॉमिक चेंजिंग होता है, वहाँ पर नियोजन काम नहीं करता। अब मैं बात करता हूँ, नियोजन एक महँगी प्रक्रिया है। नियोजन शब्द जितना छोटा है उसकी प्रक्रिया उतनी ही बड़ी है। यह एक लंबा रास्ता तय करने पर ही योजना अर्थपूर्ण बनती है। इस लंबे रास्ते को पार करने में संस्था के खर्चों में अनावश्यक बढ़ोतरी होना निश्चित है, इसलिए कहते हैं कि नियोजन एक महँगी प्रक्रिया है। नियोजन एक लंबी प्रक्रिया है। नियोजन एक लंबी प्रक्रिया है जिसमें अधिक समय लगता है और अधिक समय लगने के कारण यह आकस्मिक आपात आपात स्थिति का सामना नहीं कर सकती। नियोजन सफलता की गारंटी नहीं लेता, यह अच्छा पॉइंट है। नियोजन कर लेने से सफलता निश्चित नहीं होती, बल्कि इसके लिए अनेक प्रयास करने पड़ते हैं। कहीं आप ये कहो कि योजना बना ली, बस हम तो सफल हो गए, नहीं, इसके लिए बहुत सारे प्रयास करने पड़ेंगे तभी आप सफल होंगे। अगर आपने प्रयास नहीं करे तो आप सफल नहीं हो सकते। अब बात करते हैं, नियोजन परिवर्तनशील वातावरण में कार्य नहीं करता। परिवर्तनशील वातावरण का मतलब है जहाँ पर मूल्यों में निरंतर परिवर्तन हो रहा हो, जहाँ बाजार में निरंतर परिवर्तन हो रहा हो, जहाँ सरकार की नीतियों में निरंतर परिवर्तन हो रहा हो, जहाँ सरकार परिवर्तन हो रही हो, वहाँ पर planning काम नहीं करता। योजना की अवधि जितनी अधिक लंबी होगी उतना ही कम प्रभावी होगा। ये बात सही है कि योजना planning जितनी लंबे समय के लिए की जाएगी उतनी कम प्रभावी होगी, इसलिए नियोजन परिवर्तनशील वातावरण में काम नहीं करता। तो बेटा ये दो क्वेश्चन आज मैंने कंप्लीट करवा दिए हैं, इन्हें आप तुम अपनी कॉपी में लिख लेना और लर्न कर लेना और मुझे चेक करा देना। Thank you.